नमस्कार दोस्तों आपका मेरे चैनल में स्वागत है। टीवी के जाने माने कलाकार सिधार सुकला के निधन की ख़बर ने लोगों को अंदर तक तोड़ दिया है। लोग यही कह रहे हैं कि अगर यह हो सकता है तो कुछ भी हो सकता है। सिधार सुकला का यूँ चले जाना हर किसी को खल रहा है। अभी तक इस बात पर यकीन कर पाना मुश्किल हो रहा है कि सिधार अब हमारे बीच नहीं रहे। सिधार 40 साल के थे और बताया जा रहा है कि उनके निधन की वज़ा हार्ट अटैक है। लोगों के मन में ये भी सवाल उठ रहा है कि आखिक खुद की फिटनेस पर ध्यान देने वाले सिधार सुकला के साथ ऐसा कैसे हो सकता है। आखिर जिम में तीन घंटे बिताने वाले सस्क के साथ ऐसा कैसे हो गया। डेड़ दो साल पहले बिग बोस 13 में सिधार सुकला ने इस बात का जिक्र किया था कि वो सिगरेट की लख से परिसान हो चुके हैं। बिग बोस 13 में अपनी एक्स गलफ्रेंड सेफाली जरीवाला से बात करते हुए सिधार सुकला ने अपनी मेडिकल कंडिशन के बारे में बताया था। इस दौरान के पास विसाह आदित्य सिंग भी बैठे हुए थे। सिधार सुकला ने तब कहा था कि वो अपनी लंग क्लीनिंग ट्रीटमेंट के लिए लंदन जाना चाहते थे। सिधार सुकला ने कहा था कि लंदन में ये सब अच्छे तरीके से होता है और वहां पर असानी से उनका डार कार्बन निकाल दिया जाएगा। सिधार सुकला की इन बातों से साब जलगता है कि वो जल्द से जल्द अपनी सारी बुरी चीजों से छुटकारा पाना चाहते थे। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद